नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel पे आपका हार्दिक स्वागत करते हैं। यहाँ पे हम हरियाणा के कुछ क्वेश्चंस लेके आए हैं। आइए शुरुआत करते हैं कि हरियाणा राज्य का गठन कब हुआ। तो ये हुआ है आपका एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। हरियाणा राज्य का गठन कब हुआ? एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। हरियाणा का राज्य पक्षी कौन सा है? ब्लैक फ्रैंकोलिन या फिर आपका काला तीतर जो है ये आपका राज्य पक्षी है। राजकीय मिठाई कौन सी है? तो ये राजकीय मिठाई होती है आपकी जलेबी। हरियाणा की राजकीय मिठाई कौन सी है? तो ये है आपकी जलेबी। <clears throat> राजकीय पशु कौन सा है? ब्लैक बक यानी काला हिरण राजकीय पशु है हरियाणा का। हरियाणा का राज्य खेल क्या है? कुश्ती है। राजकीय वृक्ष क्या है? पीपल है। और राजकीय फूल क्या है? कमल है। ये क्वेश्चन देखने में बड़े सिंपल लगते हैं, लेकिन ये एग्जाम में कई बार रिपीट होते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि राजकीय फूल हरियाणा का कौन सा है? तो ये आपका कमल है। राजकीय भाषा कौन सी है? हिंदी है। हरियाणा के गठन के समय कुल कितने जिले थे? तो सात जिले थे। हरियाणा का प्रथम गठित जिला कौन सा है? जींद। हार्ट ऑफ हरियाणा के नाम से किसको जाना जाता है? जींद को जाना जाता है। हरियाणा के गठन के समय क्षेत्रफल में सबसे छोटा जिला भी कौन सा था? ये आपका जींद था। हरियाणा गठन के समय क्षेत्रफल में सबसे बड़ा जिला कौन सा था? तो ये आपका हिसार था। इसके बाद क्वेश्चन आता है कि हरियाणा के चार लाल कौन कौन से हैं? तो हरियाणा के चार लाल हैं बंसीलाल, देवीलाल, भजनलाल और मनोहर लाल, जो फिलहाल करंट में सीएम हैं। हरियाणा गठन के समय देश का राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, इनके जन्म दिवस के रूप में जो आपका टीचर्स डे है वो भी मनाया जाता है। हरियाणा गठन के समय देश का उपराष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन। हरियाणा गठन के दौरान देश की प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी। हरियाणा गठन के समय लोकसभा अध्यक्ष कौन था? तो सरदार हुकम सिंह थे। हरियाणा गठन के समय राज्यसभा का अध्यक्ष कौन था? डॉक्टर जाकिर हुसैन अध्यक्ष थे। इसके बाद हरियाणा गठन के समय देश का मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति एस के राव या के एस राव। हरियाणा गठन के समय लोकसभा के उपाध्यक्ष कौन थे? तो एस व कृष्णामूर्ति राव थे। हरियाणा गठन के समय हरियाणा के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति मेहर सिंह थे। हरियाणा गठन के दौरान लोकसभा कौन सी थी? तो तीसरी लोकसभा थी। हरियाणा गठन के दौरान विधानसभा में कुल संख्या कितनी थी? तो ये चौवन थी। मार्च उन्नीस सौ सड़सठ में विधानसभा में कुल सीटें कितनी थी? तो ये आपकी इक्यावन यानी इक्यासी थी। और उन्नीस सौ सतहत्तर में बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? ये कर दी गई आपकी नब्बे। हरियाणा का प्रथम संत संत दादू दयाल। हरियाणा का प्रथम राज्य कवि उदयभान हंस। हरियाणा के प्रथम सूफी कवि कौन थे? तो शेख मोहम्मद तुर्क थे। हरियाणा का सर्वोच्च साहित्य सम्मान कौन सा है? सूर सम्मान है।
हरियाणा का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? भीम पुरस्कार है और ये आपका ग्राम सचिव में अभी जो पेपर हुआ था उसमें पूछा गया था। हरियाणा का सर्वोच्च शिक्षा पुरस्कार राज्य शिक्षक पुरस्कार है। हरियाणा का सर्वोच्च कृषि पुरस्कार चौधरी देवीलाल पुरस्कार है। हरियाणा का सर्वोच्च उद्योग पुरस्कार मुख्यमंत्री रतन पुरस्कार है। हरियाणा का सर्वोच्च उर्दू भाषा सम्मान अल्ताफ हुसैन हाली सम्मान है। हरियाणा का प्रथम उपन्यास झाड़ू फिरी, लेखक कौन थे? राजा राम शास्त्री। और हरियाणा की प्रथम कहानी लड़की की बहादुरी किसने लिखी है? पंडित माधव प्रकाश मिश्र के द्वारा ये लिखी गई है। अगला क्वेश्चन आता है कि हरियाणा का प्रथम पुरुष जेल सत्याग्रही कौन था? तो बाबू मुरलीधर थे। हरियाणा की प्रथम महिला जेल सत्याग्रही कौन थी? तो चांदबाई, जिनका संबंध सिरसा से है। हरियाणा राज्य के गठन का आधार क्या था? तो ये सच्चर फार्मूला था। सच्चर फार्मूले का गठन कब किया गया था? एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। हरियाणा राज्य का गठन किस आयोग की सिफारिश पर किया गया था? तो फजल अली आयोग की सिफारिश पर किया गया था। हरियाणा देश का कौन सा राज्य बना था? एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, तो सत्रहवां राज्य बना था। हरियाणा का गठन किस संविधान संशोधन अधिनियम के अंतर्गत किया गया? तो सातवें संविधान संशोधन के अधिनियम के अंतर्गत हरियाणा का गठन किया गया। हरियाणा पंजाब सीमा आयोग का गठन कब हुआ? तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को। किसकी अध्यक्षता में? जे सी शाह की अध्यक्षता में। एम एम फिलिप आपके इसके और अनदर मेंबर थे। कुल सदस्य तीन, कौन कौन? जे सी शाह थे, श्री एस दत्त थे और एम एम फिलिप थे। सर्वप्रथम अलग हरियाणा की मांग कब उठी थी? उन्नीस सौ सात में उठी थी। आज़ादी के बाद सर्वप्रथम अलग हरियाणा की मांग किसने उठाई थी? तो उन्नीस सौ अड़तालीस में आवाज़ उठाने वाले पंजाबी नेता कौन थे? मास्टर तारा सिंह थे। इसके बाद बात करते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले हरियाणा किस राज्य का हिस्सा था? यूपी का हिस्सा था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद हरियाणा को किस राज्य में मिला दिया गया? पंजाब राज्य में मिला दिया गया, क्योंकि जो पंजाब की रियासतें थी इन्होंने जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी अंग्रेज़ों का साथ दिया था, इस कारण इसको पंजाब में मिला दिया गया। कुल कितने मंडल हैं? छः मंडल हैं। दो नए मंडल बने थे, पहले चार थे, फरीदाबाद और करनाल दो नए मंडल बनाए गए बाद में। गठन कब हुआ था? तो इन मंडलों का गठन 21 फरवरी 2017 को। और कुल जिले कितने थे? अब अब जिले 22 हैं। बाईसवां जिला कौन सा है? चरखी दादरी बना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, घोषणा कब हुई थी जिले बनने की? तो ये आपका 18 सितंबर 2016 में। और गठन भी कब हुआ था? 16 नवंबर 2016 को। केंद्र सरकार द्वारा स्वीकृति कब दी गई थी? 4 दिसंबर 2016 को स्वीकृति दी गई थी। कुल उपमंडल दो बहत्तर हैं, फिलहाल बढ़ चुके हैं। तहसीलें कितनी हैं? तिरानवे थी। उप तहसीलें कितनी थी? पचास। और खंड कितने थे? एक सौ चालीस। ये सारी वैल्यू चेंज हो चुकी हैं। कुल गांव दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार छः हज़ार आठ सौ इकतालीस गांव थे। कुल नगर पालिकाएँ कितनी थी पहले? पचपन। और नगर निगम कितने हैं? दस। और ग्यारहवें की घोषणा हो चुकी है, वो कौन सा है आपका? मानेसर है। अम्बाला को नगर निगम से बाहर निकाला गया था। जिला परिषद बाईस, इनकी संख्या भी शायद बढ़ चुकी है। नगर परिषद अठारह, इनकी संख्या भी कुछ बढ़ चुकी है। हरियाणा का प्रथम हास्य व्यंग कवि मीर जाफर जट्टाली। हरियाणा की प्रथम पत्रिका हरियाणा शोध पत्रिका। हरियाणा का प्रथम समाचार पत्र ज्योतिष उन्नीस सौ अट्ठाईस में कहाँ से निकाला गया था? रेवाड़ी से निकाला गया था। हरियाणा का प्रथम साप्ताहिक समाचार पत्र हरियाणा केसरी है। हरियाणा का प्रथम मासिक समाचार पत्र रंगीला मुसाफिर कब आया था? उन्नीस सौ अट्ठावन में। हरियाणा का प्रथम राष्ट्रीय दैनिक समाचार पत्र हरिभूमि है। हरियाणा के प्रथम मुख्यमंत्री सभी जानते हैं पंडित भगवत दयाल शर्मा हैं। हरियाणा के प्रथम उप मुख्यमंत्री ये भी पंडित भगवत दयाल शर्मा थे। हरियाणा के प्रथम राज्यपाल चौधरी धर्मवीर सिंह थे। हरियाणा के प्रथम शिक्षा मंत्री चौधरी बंसीलाल। हरियाणा के प्रथम संसदीय कार्य मंत्री देवीलाल। हरियाणा के प्रथम नेता प्रतिपक्ष प्रताप सिंह दौलतपुरा। हरियाणा उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश श्री रामलाल। हरियाणा विधानसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष सन्नो देवी है। हरियाणा विधानसभा के प्रथम पुरुष अध्यक्ष राव बीरेंद्र सिंह थे। हरियाणा के प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री भी कौन थे? तो ये भी आपके राव बीरेंद्र सिंह हैं। हरियाणा के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? प्रीतम पाल सिंह। हरियाणा की प्रथम हरियाणवी फिल्म धरती उन्नीस सौ अड़सठ में। हरियाणा के प्रथम फिल्म निर्माता देवी शंकर प्रभाकर। हरियाणा के प्रथम निर्देशक आनंद कुमार। हरियाणा की सबसे ज़्यादा फिल्मों के निर्माता तो ये देवी शंकर प्रभाकर हैं। हरियाणा की सबसे ज़्यादा फिल्मों के निर्देशक कौन हैं हरियाणा से? तो वो जयंत प्रभाकर हैं। हरियाणा में आर्य समाज की प्रथम शाखा कब आई थी? तो ये रेवाड़ी के अंदर आई थी अठारह सौ अस्सी में। हरियाणा में सनातन धर्म की पहली शाखा झज्जर में अठारह सौ छियासी के अंदर। हरियाणा में स्थापित प्रथम कचहरी तो ये झज्जर में हुई थी उन्नीस सौ उन्नीस के अंदर। हरियाणा का प्रथम कॉलेज पंडित नेकीराम शर्मा कॉलेज रोहतक में है। स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ छब्बीस के अंदर। हरियाणा में स्थापित प्रथम विश्वविद्यालय कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय है, उन्नीस सौ छप्पन में बना था। हरियाणा का प्रथम निजी विश्वविद्यालय कौन सा है? तो महर्षि मार्कंडेश्वर विश्वविद्यालय अम्बाला के अंदर है। ये हरियाणा का प्रथम निजी विश्वविद्यालय है। हरियाणा का प्रथम पुरुष पर्वतारोही कौन था? रामलाल। इनका संबंध कहाँ से है? इनका संबंध फतेहाबाद से है।
इसके बाद हरियाणा की प्रथम महिला पर्वतारोही संतोष यादव जौनियावास गांव रेवाड़ी से संबंध रखती हैं। भारतीय क्रिकेट टीम में हरियाणा के प्रथम कप्तान नवाब मंसूर अली खां, इनका संबंध कहाँ से है? पटौदी से है। हरियाणा की अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला कल्पना चावला थी। एशिया का सबसे बड़ा पशु फार्म कहाँ पे है? तो हिसार में है। हरियाणा में प्रथम कैंसर संस्थान बाढ़सा झज्जर में है। हरियाणा का पहला हिंदी समाचार पत्र कौन सा था? जैन प्रकाश। कब निकाला गया? अठारह सौ पचासी में। और किसके द्वारा निकाला गया? तो जियालाल जैन के द्वारा ये निकाला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि हरियाणा का प्रथम बस अड्डा अम्बाला में है, उन्नीस सौ पचास में बना। हरियाणा की प्रथम सीएनजी बस का नाम हरियाणा उदय। हरियाणा की प्रथम एसी बस का नाम सारथी वाल्वो है। हरियाणा में परिवहन का प्रथम बार राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर हुआ। हरियाणा में प्रथम बार ट्रेन कब चली? दिल्ली से रेवाड़ी। कब चली थी? अठारह सौ तिहत्तर में। हरियाणा का प्रथम सबसे पुराना रेलवे स्टेशन कहाँ पे है? तो ये आपका रेवाड़ी के अंदर पड़ेगा। हरियाणा में प्रथम बार मेट्रो कब चली थी? इक्कीस जून दो हज़ार दस को गुड़गांव के अंदर चली है। हरियाणा की प्रथम महिला निजी बस ड्राइवर कौन है? पंकज चौधरा, मैनखेड़ा गांव से सिरसा जो है संबंध है। हरियाणा में प्रथम जनगणना का कार्य उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। हरियाणा की प्रथम ग्रीन रोड पटौदी के अंदर है। हरियाणा का प्रथम ट्रैफिक मुख्यालय करनाल में था। हरियाणा का प्रथम सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज कब खोला गया था? मुरथल में उन्नीस सौ सतासी के अंदर। हरियाणा में हिंदी माध्यम की प्रथम पाठशाला कब खोली गई थी? तो झज्जर में उन्नीस सौ चौदह के अंदर ये खोली गई थी। हरियाणा में कांग्रेस की सर्वप्रथम सार्वजनिक सभा का आयोजन कब किया गया था? तो रोहतक के अंदर अठारह सौ अठासी में किया गया था। हरियाणा की प्रथम महिला विधायक कौन है? स्नेहलता, उन्नीस सौ सड़सठ में। संबंध कहाँ से है? हिसार से है। हरियाणा में जन्मी प्रथम महिला जिसे राज्यपाल बनाया गया उनका नाम था चंद्रावती। जन्म कहाँ हुआ था? डालावास में। डालावास कहाँ है आपका? ये आपका बाढ़सा में है। राज्यपाल पांडिचेरी की राज्यपाल बनी थी और जनता दल की सरकार द्वारा ये बनाई गई थी। हरियाणा में प्रथम बार शराबबंदी की गई थी एक जुलाई उन्नीस सौ छियासठ से एक अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठानवे तक। मुख्यमंत्री कौन थे? तो चौधरी बंसीलाल थे। इसके बाद है कि हरियाणा में शराबबंदी व हिंदी आंदोलन का नेतृत्व किया था और जो प्रोफेसर शेर सिंह थे, और प्रोफेसर शेर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? बागपत झज्जर में हुआ था। हरियाणा का प्रथम एडवोकेट जनरल कौन था? बाबू आनंद स्वरूप थे। हरियाणा की सबसे प्राचीन इमारत चिनेटिक स्तूप शुद्ध जगाधरी के अंदर है। हरियाणा की सबसे प्राचीन हवेली तो फिरोज शाह तुगलक की हवेली है फतेहाबाद में। हरियाणा का सबसे प्राचीन शहर सिरसा है। हरियाणा का सबसे प्राचीन मंदिर विष्णु मंदिर जो तोशाम में है। सबसे प्राचीन शिव मंदिर कलायत ईंटों से निर्मित है और ये कैथल के अंदर पड़ेगा। अंग्रेजों द्वारा निर्मित प्राचीन इमारतें अख्टरलोनी व एड्रम हाउस ये कहाँ पड़ेंगे? करनाल में है। हरियाणा Police के प्रथम आईजीपी कौन थे? Shri B S Rosa. Haryana police के प्रथम डीजीपी श्री एम एस भटनागर हैं। सूरजकुंड मेले का प्रथम बार आयोजन कब हुआ था? उन्नीस सौ सतासी में। हरियाणा में बुढ़ापा पेंशन योजना कब आरंभ हुई थी? उन्नीस सौ सतासी के अंदर हुई है। हरियाणा की प्रथम महिला पायलट कौन थी? प्रियंका बेनीवाल, जिनका संबंध फतेहाबाद से है।
हरियाणा का प्रथम महिला Police ट्रेनिंग सेंटर कहाँ है? हिसार के अंदर है। हरियाणा की सबसे बड़ी आईटीआई तिगांव फरीदाबाद के अंदर है। हरियाणा का सबसे बड़ा वाटर वर्क्स कहाँ है? तो ये बापोड़ा भिवानी के अंदर पड़ेगा। हरियाणा का प्रथम ग्लोबल स्किल पार्क कहाँ है? गुरुग्राम। किसकी मदद से स्थापित किया गया? सिंगापुर की मदद से स्थापित किया गया था। हरियाणा या राज्य का प्रथम इंडोर स्विमिंग पूल कहाँ है? सती ये शहीद उधम सिंह महाविश्वविद्यालय इंद्री के अंदर पड़ेगा। राज्य का प्रथम हाईटेक गाय मसाज पार्लर केंद्र कहाँ है? तो ये हिसार में है। सबसे प्राचीन कोस मीनार कहाँ पे है? कोहांड में है। सबसे प्राचीन गीत आल्हा है हरियाणा का। हरियाणा का प्रथम अर्जुन अवार्डी पुरुष भीम सिंह है। हरियाणा की प्रथम अर्जुन अवार्डी महिला गीतिका जाखड़ हैं। पद्मश्री पुरस्कार विजेता हरियाणा की प्रथम महिला खिलाड़ी साक्षी मलिक बनी हैं। पशुओं की संख्या में प्रथम जिला हिसार है। गायों की संख्या में प्रथम जिला सिरसा है। भैंसों की संख्या में जींद है। सबसे कम गाय वाला जिला कौन सा है? तो रेवाड़ी है। सबसे कम पशुओं वाला जिला कौन सा है हरियाणा का? ये पंचकुला है। राज्य में सर्वाधिक किस नस्ल की गाय पाई जाती है? साहिवाल नस्ल की पाई जाती है और भैंसें मोर्रा नस्ल की पाई जाती हैं। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड प्राप्त करने वाली हरियाणा की प्रथम महिला खिलाड़ी साक्षी मलिक। आकाशवाणी की प्रथम महिला हरियाणवी गायिका कमला शर्मा, जिनका संबंध जींद से है। आकाशवाणी के प्रथम पुरुष हरियाणवी गायक तो पंडित हरदे राम है। घोड़ों की संख्या में राज्य का प्रथम जिला करनाल है। हरियाणा की प्रथम फ्लाइंग ऑफिसर गोरिका सिहाग, जिनका संबंध हिसार से है। प्रथम सेना में मेजर हरियाणवी महिला स्वाति मेहता नेयर हिसार से हैं। प्रथम सेना में लेफ्टिनेंट महिला अन्नू अहलावत हैं, जिनका संबंध झज्जर से है। बकरी, भेड़, गधा, ऊंट, खच्चर की सर्वाधिक संख्या वाला जिला कौन सा है? तो ये भिवानी है। हरियाणा का प्रथम कैशलेस गांव नीलावली सिरसा के अंदर है। हरियाणा का प्रथम कैशलेस मेला सूरजकुंड हस्तशिल्प मेला है, ये फरीदाबाद में लगता है। हरियाणा का राज्य भाषा कौन सी है? हिंदी है। लोक नृत्य धमाल है। प्रमुख नाटक स्वांग है। राज्य का चिन्ह क्या है? शंख और मिठाई जलेबी है। राज्य में सबसे प्राचीन मूर्तियां यक्ष व यक्षिणियों की मूर्ति हैं। राज्य का सबसे प्राचीन कुआं चंद्रकूप कुआं, जो आपका कहाँ पड़ेगा? कुरुक्षेत्र के अंदर। बनवाया किसने था? युधिष्ठिर के द्वारा बनवाया गया था। राज्य की सबसे प्राचीन बावड़ी कहाँ है? पिनगांवा मेवात में पड़ेगी, नूह में। राज्य की सबसे प्राचीन जाति निग्रो, ये ऑस्ट्रेलियन है। राज्य की सबसे प्राचीन गांव कौन सा है? तो ये आपका कुनाल फतेहाबाद के अंदर है। राज्य का सबसे प्राचीन गौशाला रेवाड़ी में स्थापित हुई 24 दिसंबर और 1878 में महर्षि दयानंद सरस्वती के द्वारा हुई थी। हरियाणा की सबसे प्राचीन सभ्यता सीसवाल सभ्यता है। राज्य का सबसे प्राचीन सैनिक स्कूल कुंजपुरा करनाल में है। हरियाणा के इतिहास को जानने का सबसे प्राचीन स्रोत टोपरा का स्तंभ अभिलेख है। राज्य की सबसे प्राचीन मंडी अब्दुल्लापुर मंडी यमुनानगर में पड़ेगी, टिम्बर मार्केट मंडी भी इसको कहते हैं। राज्य का सबसे प्राचीन गुरुकुल झज्जर 16 मई 1915 में खोला गया था।
किसके द्वारा खोला गया था? स्वामी ब्रह्मानंद द्वारा स्थापित किया गया। स्वामी परमानंद का सहयोग भी था और स्वामी विशंबर दास का भी संबंध था। महात्मा गांधी प्रथम बार हरियाणा कब आए थे? 10 अप्रैल 1919 को पलवल में आए थे। स्वामी दयानंद सरस्वती जी प्रथम बार हरियाणा कब आए थे? तो 17 जुलाई अठारह सौ अठहत्तर में अम्बाला में आए थे। हरियाणा का प्रथम सफल उपन्यासकार कौन है? श्री मोहन चोपड़ा हैं। इनकी प्रमुख रचनाएं बाहे नीड के आगे, एक छाया में टूटा हुआ आदमी, सुबह के पहले और ये लोग इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। किस आयोग ने खरड़ व चंडीगढ़ को हरियाणा में शामिल करने से मना कर दिया था? तो श्री एस दत्त आयोग ने खरड़ व चंडीगढ़ को हरियाणा में शामिल करने से मना कर दिया था। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं कुछ और नए क्वेश्चंस के साथ। अनिल।